हेलो दोस्तों वेलकम टू प्लैसिफाई अल्गरोड जीले में स्थीत है यह एरपोर्ट 1960 में शुरू हुआ था वही लंडन का लंडन हीत्रो एरपोर्ट सिटी सेंटर से 23 किलोमेटर दूर हिल लिंडन एरिया में स्तीथ है यह एरपोर्ट 1929 में शुरू हुआ था पहले इसे लंडन एरपोर्ट के नाम से जाना जाता था बाद में 1966 में इस एरपोर्ट का नाम हीत्रो एरपोर्ट रखा गया दोस्तों अगर एरिया के बात करें तो दूबई का दूबई इंटरनेशनल एरपोर्ट टोटल 1250 हेक्टर्स यानि की 3100 एकर्स में फैला हुआ है वाई लंडन का लंडन हीथरो एरपोर्ट का टोटल एरिया 1214 हेक्टर्स यानि की लगबग 3000 एकर्स में फैला हुआ है अगर टर्मिल्स के बात करें तो दुबई इंटरनाशनल एरपोर्ट पे तीर टर्मिल्स है उसमें से टर्मिल 1 और टर्मिल 2 का इस्तमाल मल्टिनेशनल एरलाइन्स के लिए किया जाता है वही टर्मिल 3 केवल एमिरिट्स एरलाइन्स के लिए इस्तमाल किया जाता है जो की दुबई गवर्मेंट के अंडर आता है दुबई एरपोर्ट का टर्मिल 3 दुनिया का सबसे बड़ा एरपोर्ट टर्मिल है जो कि अक्तुबर 2008 में शुरू हुआ था वही लेंडन एरपोर्ट पे कुल मिला के 5 टर्मिल्स है जिसमें से टर्मिल एक को अभी बंद कर दिया गया है Terminal 2 जिसे Queen's Terminal के नाम से भी जाना जाता है जिसका इस्तेमाल International Flights के लिए किया जाता है London Airport के Terminal 3 का इस्तेमाल Dubai, US और Canada जाने वाले Flights के लिए किया जाता है World Terminal 4 का इस्तेमाल North Africa, Asia और Europe जाने वाले Flights के लिए किया जाता है और Terminal 5 पे British Airways का Hub है अगर Runways की बात करें तो Dubai Airport पे पास-पास में दो Runways है जिसमें से Runway No. 12R 30L सबसे लमबा runway है जिसकी कुल लंबाई 4.45 किलोमेटर है वही लंडन ऐरपोर्ट पे भी दो ही Runways है जिसमें से Runway No. 09L 27R सबसे लंबाई है जिसकी कुल लंबाई 3.9 किलोमेटर है पैसेंजर ट्राफिक के बात करें तो दुबई के दुबई इंटरनेशनल एरपोट पे 2017-18 में 9 करोड पैसेंजर से ट्रावल किया था और पैसेंजर ट्राफिक के मामले में दुनिया का तीसरा और इंटरनेशनल पैसेंजर ट्राफिक के मामले में दुनिया का सबसे बीजियस्ट एरपोट है वे लेंडन के लेंडन हीतरो एरपोट पे 2017-2018 में 8 करोड पैसेंजर से ट्रैवल किया था और पैसेंजर ट्राफिक के मामले में दुनिया का साथवा सबसे बीजियस एरपोट रहा था कारगो ट्राफिक याने के माल आवागमन की बात करे तो दुबे एरपोट पे 2018 में 26 लाग टन माल की आतायत हुई थी और कारगो ट्राफिक के मामले में दुनिया का छटा सबसे बीजियस्ट एरपोट है वही लेंडन एरपोट पे 2018 में 18 लाग टन माल की आतायत हुई थी और कारगो ट्राफिक के मामले में दुनिया का 19 वा सबसे बीजियस्ट एरपोट है ATC यानी की Air Traffic Controller के Tower के Height की बात करे तो दुबै एरपोर्ट के ATC Tower की Height 87 मीटर्स है वही लेंडर एरपोर्ट के ATC Tower की Height 56.5 मीटर्स है आपकी जानकरी के लिए बता दे हवाई जहाज का पाइलट और ATC Tower में बैठा कर्मचारी हमेशा एक दुसरे से connected होते है और ATC Tower द्वारा ही मिलने वाले सिगनल का इस्तमाल करके एरपोर्ट अपनी हवाई यात्रा सबलता पूर्वक पूरी करते है दोस्तो एरप्राफ मुमेंट्स यानि कि कितनी फ्लाइट्स एरपोर्ट पे लैंड और टेक आफ करती है तो बता दे 2018 में दुबै एरपोर्ट पे 4,08,291 एरप्लेंस का आना जाना रहा था यानि कि प्रती दिन औस तन यहां पे 1118 फ्लाइट्स का आना जाना रहा था वही लंडन एरपोर्ट पे 2018 में 4,08,349 एरप्लेंस का आना जाना रहा था यानि कि प्रती दिन औस तन 1310 फ्लाइट्स का आना जाना रहा था IATA कोड यानि कि International Air Transport Association कोड की बात करे तो दुबई का IATA कोड DXB है हाला कि दुबई का IATA कोड DUB होना चाहिए था लेकिन DUB कोड पहले ही आईलन के डबलिन एरपोर्ट को असाइन किया गया था और इसलिए दुबई एरपोर्ट का IATA कोड DXB रखा गया था जिसमें से X जो कि एक variable letter है वही दूसरी तरब लेंडन हीट्रो एरपोर्ट का IATA कोड LHR है दोस्तों गर दुनिया के टॉप 100 एरपोर्ट की बात करे तो स्काइ ट्रेक्स के मुताबेद टॉप 100 एरपोर्ट में दुबई एरपोर्ट 23 नंबर पर है वही लेंडन हीट्रो एरपोर्ट 9 नंबर पर है यह ranking travelers ने एरपोर्ट को दी गई rating द्वारा decide की जाती है चलिए दुस्तों आखिर में इन दोनों एरपोर्ट के टॉप 10 वीजियस ट्रावल रूट्स के बारे में जान लेते है दुबई एरपोर्ट के टॉप 10 वीजियस ट्रावल रूट्स में लेंडन, बैंकॉक, मुंबई, कुवेत, जेदा, कराची, पैरिस, दिल्ली, मानीला और सिंगापूर जैसे शहर शामिल है वाई लेंडन एरपोर्ट के बीजियस ट्रावल रूट्स में नियॉक, दुबई, डबलिन, आमस्टरडाम, लॉस अंजिलिस, होंग कॉंग, फ्रैंक्फूर्ट, सिंगापूर, मैडरेट और पैरिस शामिल है तो दोस्तों आपको कौनसा एरपोर्ट अच्छा लगा? दुबई एरपोर्ट या फिर लेंडन एरपोर्ट? कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखे और आपको हमारा यहो वीडियो पसंद आया हो, तो लाइक शेयर और सस्क्राइब करना ना भूले हमारा यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद